आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज के इस वीडियो में प्रेमानंद महाराज जी ने आपको बताया है कि ये चार कामों में से अगर आप ये काम कर लोगे तो जहाँ हो वहीं आपको भगवान के दर्शन हो जाएँगे। तो बिना देरी के हम वीडियो को शुरू करते हैं। इसको प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना।
हर उपासक को अंदर की बात देखनी।
सरल सहज अमृत में नाम।
भोग वासना सब तजय तजय मान सम्मान, प्रेम पंथ पर जो चले तो सीधे साहे हृदय पर बान।
मंत्र नहीं कोई आपको पढ़ना लिखना नहीं, इतना
इतना बहादुर होना है।
ये
अध्यात्महीन जीवन मरा जीवन होता है।
बार बार श्वास
जिन हरि भगत हृदय नहीं आनी, जीवित सौ समानते प्राणी।
शाली राधा कार्यम मिलितम साधना कोटि
संयम ही हमारी सिद्धि है। जितना हम बाह्य भोगों का त्याग करके आंतरिक प्रभु के चिंतन में, उतना ही हमारे परम लाभ मिलेगा।
ये कर देने वाला ये राधा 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 राधा।
आपकी जैसे जैसे योग्यता बढ़ती जाती है अध्यात्म की, उसी कोटि का भोग आने लगता है।
लोगों महान ईश्वर जिनके चरणों में देवता घूमता है, ऐसे प्यारे लाल
ध्यान रखना, आपका भजन जिस कोटि का है उसी कोटि का भोग आएगा सामने, आकर्षण।
हम ब्रजवासी वृंदावन वासी
जो जो वासनाएँ आपकी रही, बिल्कुल वो जहर है, छूना नहीं।
अमृत में नाम भूले नहीं।
अगर आपने उसको बिल्कुल फ्री मिलेगा आपको, क्योंकि आप परमार्थ के पथिक हैं, आप भगवान को प्राप्त करना चाहते हैं।
सरल, इतना सरल, इतना महिमा में बड़ी बड़ी साधनाओं से, आराधनाओं
जैसे शास्त्रों में आता है कि अमुक अप्सराएँ, उनका उस कोटि का तप, उस कोटि का भजन, तो उस कोटि का आकर्षण, जो जिस कोटि का भजनानंदी होता है उस कोटि का आकर्षण आता है।
बिहारी अपने ध्यान में देखते हैं बड़े बड़े जन रत नहीं, उनके लिए भी दुर्लभ है।
पर जो अखिल लोक सौंदर्य माधुर्य प्रभु के चरणों का दासत्व ले, उन्हें कोई भोग गिरा नहीं सकता।
योगींद्र और राधा नाम जापक के पीछे डोलते एक दिन तुम्हें अनुभव में आएगा कि प्यारे जो
हमारा जीवन जो प्रभु के लिए निश्चित किया गया है, आप ऐसे छोटे मोटे भाग्यशाली आप नहीं हैं।
यदि आपकी जिभ्या पे राधा नाम हुआ, अनंत जन्मों राधा नाम
इस प्रचंड माया की धूल भरी आंधी से आपको बचा करके भजन मार्ग में लगाए। अब धोखा मत कीजिए, अपने साथ धोखा मत कीजिए।
तदपराधान मधुपति
अब ये भोग वासना कैसे छूटे?
प्रेमाविष्ट परम देयम विमर्शति तवैकम
जैसे सब तजे, भोग वासना सब तजे,
रसम महिमना
जगते भयो फिरे वैरागी, वृंदावन रस में अनुरागी।
दास्यैक हम उनकी महिमा का जो राधा दासी भाव से है, श्री जी की दासी
कहीं से भी किसी भी शास्त्र से। अब हमको चार बातें बड़े बड़े महापुरुषों के अनुभव से वो कल चिंतन करते हुए प्राय होती है।
जो आठों पहर
आपकी भोग वासना तभी नष्ट होगी।
का कौन वर्णन
पहला सूत्र, भगवान ने स्वयं आज्ञा करी है, तस्मात् सर्वेषु कालेषु माम अनुस्मर।
नामामृत। राधा नाम का चिंतन करते हैं, उनकी ये महिमा है कि उनके कर्म भस्म कर।
इतना लेकर के एक शब्द को पकड़ो,
के आप मिल जाएगा।
भगवान ये आदेश कर रहे हैं कि कोई भी विकार तुम पर विजय नहीं प्राप्त कर पाएगा।
हम जो हमें ब्रजवास में
आएगा नहीं ऐसा नहीं कह रहे। आक्रमण करेगा ऐसा भी नहीं कह आक्रमण करेगा पर विजय नहीं प्राप्त कर सकता।
डालने
कब?
हर
जब भगवत स्मरण चल रहा है आपका।
है ठीक नहीं चल रहा है, कितना
पहला सूत्र, हम निर्वासनिक हृदय वाले कैसे बने?
राधा नाम सुधा रसम
हम प्रियालाल के प्रेम में कैसे डूबे? हम राधा किशोरी के चरणों की सेवा का अधिकार कैसे प्राप्त करें?
और ये नाम कितना महिमा साधनाएँ ये हो जाए, ऐसा फल
तो बोले, निर्वासनिक हृदय चाहिए। कैसे निर्वासनिक हृदय? तो तस्मात् सर्वेषु कालेषु, इसलिए सब समय मामनुस्मरण प्रभु कह रहे हैं, मेरा स्मरण करो।
साधनाएँ हो जाए लगेगा ये ये सरल राधा नाम क्या इससे होगा? ये नामामृत का राधा करने वाले के हृदय में जो फल प्रकट होगा, अर्थात प्यारी के प्रति जो प्रेम प्रकट होगा, साधना होगी, इसलिए सरल निराशा, बड़े बड़े श्रेष्ठ नैराश्य भाव को धारण राधा नाम
ये साधु के जीवन की जीवनी शक्ति होती है, मामनुस्मरण, भगवत स्मरण। हमारा प्रत्येक क्षण प्रभु के स्मरण में बीते। भगवान कैसे हैं, भगवान कितने हैं, क्या है स्वरूप उनका, ये संसार सत है असत है, क्या है, छोड़ो सब प्रश्न।
उसी राधा नामैव कार्यम।
ये सब तुम्हें आगे आगे अनुभव में आ जाएगा।
कोटि
आवश्यकता इस समय है तुम्हें भगवत स्मरण करने की।
राधा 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 राधा। निज शरणागत
मन जैसे ही प्रभु के स्मरण में जुड़ेगा, भगवान निर्गुण है, सगुण है, साकार है, निराकार है, विशेष है, निर्विशेष है, जो भी वो जैसे पूरे के पूरे आपके अनुभव में आ जाएँगे।
श्रीमद सुधा निधि इस मन काम में मन नहीं लगे,
और वो बातचीत से अनुभव में आने वाले हैं नहीं, वो स्मरण से, भजन से आते हैं।
लीला श्रवण में लग गए। हमारा तन
तुम्हें अब कोई प्रश्न अंदर नहीं रखना, एक बात रखनी है, भगवान आदेश कर रहे हैं सर्वकालेषु माम स्मर, हर समय तुम मेरा स्मरण संभालो।
करें, वृंदावन वास कर जाए, आपको आपको लगेगा क्या है वृंदावन की महिमा, संसारिकता है,
जीवन में आज तक किसी के आध्यात्मिक उन्नति हुई है तो इस बात के पकड़ने से हुई है, जिसका निश्चित फल है संपूर्ण भगवान का अनुभव हो जाना।
या प्रीतम रस के लिए कर रहे हैं, सुख की वर्षा हो रही, लेकिन
संपूर्ण, निराकार, साकार, निर्गुण, सगुण, क्या जो जो भी तुम्हारे अंदर जानकारी की आवश्यकताएँ हैं सब अपने आप अनुभव में आ जाएँगे।
दूरादपा कोटि सर्वेषु चिरम निराशा, इससे आप बच जाओ।
इसमें जरा भी संदेह मत करना,
अद्भुत हो रही
एकमात्र भगवत स्मरण मात्र से सब कुछ आपको प्राप्त हो जाएगा।
धाम है, यही भूमि है।
मामे वैश्यस्य असंशयम, कभी मेरी बात इस बात पर संशय मत करो।
वृंदावन का वर्णन जैसी धरिवंश कहीं न हम परिवार के राग
निसंदेह तो मुझको ही प्राप्त होगा
प्राप्त होने वाले भोगों में कहीं न
यदि तू सदैव मेरा स्मरण संभाल सके।
इसीलिए हमें प्यारी
ये जीवन में बड़े बड़े संतों के बात पाई गई है, निरंतर भगवत स्मृति।
सबसे पहली बात चौरासी कोस में सब भगवत प्रसाद
कोई भी क्षण प्रभु के स्मरण से रहित ना बीते, ये पहली बात।
हमें पूजनीय है। अब आप निर्दोष हो गए।
निर्वासनिक होने के लिए सबसे पहली बात, किसी भी मार्ग का पथिक हो,
प्रिया प्रीति रहे। इसे पकड़िए आप। रोज घंटों विषय चिंतन में चला जाता है।
एक क्षण भी हमारा भजन नहीं रुकना चाहिए। रुको, अब आप इस बात को अपने जीवन में देखो कितना है।
कभी कभी जैसे कहाँ हो आप? आप आश्चर्यचकित होकर के, अरे अच्छा
अभ्यास अगर आप कर लोगे ना
आपको पता नहीं। आप अपने से प्रश्न कीजिए, आप कहाँ हो?
तो सोने में भी भजन होता है। जैसे करवट बदले, थोड़ी भी चेतना तो मंत्र चल रहा है, नाम चल रहा है, पद चल रहा है।
लौटाइए नाम में, लीला में, इसको लाइए। व्यास जी कहते मन दोनों
इसका मतलब सोने में भी, सुसुप्ति में भी भजन की स्थिति है, अभ्यास।
दोनों से वृंदावन का सेवन कीजिए। एक
तो पहला सूत्र है निर्वासनिक होने के लिए। अगर पहला ही कदम तुम्हारा सही नहीं है तो आगे नहीं बढ़ पाओगे। मां मनुस्मर तस्मात् सर्वेषु कालेषु मां मनुस्मर, इसलिए तुम्हें सब समय मेरा स्मरण करना है।
ये हमारे दोनों काम की नहीं, ये प्रीति बाधक है।
नाम का, रूप का, किसी भी तरह से प्रभु से जुड़े रहना, प्रभु की याद में रहना।
प्रीति रीति लोक रीति की तरफ़ देखेगा तो फंस जाएगा और वेद देखेगा तो फंस जाएगा।
अब दूसरी, अगर आपकी स्मृति नहीं चल पा रही है, क्योंकि स्मृति बहुत कठिन विषय है,
संन्यस्त केवलम अनुरागम।
स्मृति से ही सब कुछ प्राप्त हो जाएगा।
चिदानंद अनुराग
अब स्मृति अगर नहीं चल पा रही, क्योंकि देखो स्मृति अंदर की बात होती है, हम बाहर ठाकुर सेवा कर रहे हैं, श्री जी की सेवा कर रहे हैं या और भी भागवतिक चेष्टा, लेकिन आंतरिक जो चिंतन चलता है
वेदांत वेद का वेद रीति की परवाह नहीं करनी। बासन सौभाग्य चाहिए। हर समय उनके हर समय है, इसलिए
वो खास माना जाता है। आपका चिंतन क्या चल रहा है? तो प्रायः चिंतन जहां से सत्संग शुरुआत हुई थी, राग और द्वेष का, अनुकूल और प्रतिकूल वस्तु व्यक्ति स्थान का होता है।
कहो हमारे सिद्धांत है
तो पहली बात स्मृति को पाने के लिए ये दूसरी बात बहुत आवश्यक है कि आपका नाम जप जीव के द्वारा होना चाहिए।
वाणी हमें एक गोविंद चंद की प्रीति
नाम जप में अपार सामर्थ्य है।
और वेद रीति का त्याग कर एकमात्र प्रभु के प्रेम रस की करनी अकरनी दो विधि भूल, विधि निषेध सब रहे धरे, में न विधि है न है।
हमारी गंदी जो वृत्तियां हैं उनको नाश कर देता है नाम। इसमें नाम जापक उपासक बिल्कुल चिंता न करे कि अब हमारी स्मृति जिससे सर्वस्व का अनुभव होता है वो तो हो नहीं पा रही, स्मृति तो विषय की हो रही।
प्यारी भी प्यारे स्नेह देह
तो कह रहे हैं कि चाहता जो परम सुख तू जाप कर हरि नाम का, परम पावन, परम सुंदर, परम मंगल धाम का।
देह में रह देह में रहते हुए
लिया जिसने है कभी हरि नाम भय भ्रम भूल से, तर गया वह भी तुरंत बंधन कटे जड़ मूल से।
वायु यहाँ के रसिकों बढ़ता है वैसे तह में क्या है
है सभी पातक पुराने, घास सूखे के समान, भस्म करने को उन्हें हरि नाम है पावक महान।
गुण जो विराजमान हृदय में वो सब होने लगते हैं।
सूर्य उगते ही अंधेरा नाश होता है यथा, सभी अघ हैं नष्ट होते नाम की स्मृति से तथा।
का भी त्याग करके इसी वृंदावन धाम का परिणाम है देह रहित हो जाना।
तुम्हें अब चिंता नहीं करनी, गुरु कृपा से
देह से भाव देह की प्राप्ति जो
नाम का परिचय मिल गया है।
प्राप्त होता है।
अगर स्मृति चल रही है तो कह रहे सब कुछ हो गया, बड़ी महिमा है स्मृति की।
में स्थित इस रस के प्रताप
यस्य स्मरण मात्रेण जन्म संसार बंधनात् विमुच्यते नमस्तस्मै विष्णुवे प्रभु विष्णुवे।
होता है। ये रस आप नहीं हो पा रहे, आप इस सूत्र
पर स्मृति कोई छोटी मोटी बात तो है नहीं।
कहीं आप ब्रज चौरासी
अभी स्मृति में तो संसार चल रहा है।
व्यक्ति वस्तु
बोले दूसरी बात तुम्हारी स्मृति को जागृत कर देगी, नाम जप।
दर्शन तो नहीं कर रहे। देख लीजिए आप, कहीं ऐसा
कितना भी पाप जमा हो सूखे पत्ते की तरह है, जब हम नाम शुरू करते हैं भस्म कर देता है नाम।
अपने आप को ये रस
पर सबसे बड़ी समस्या होती है कि बात करने में लोग बहुत प्रवीण हैं,
थोड़े दिन के लिए आप
बड़ा बड़ी बुद्धि काट छांट लगाते हैं आस्तिकता को नष्ट करने के लिए।
जैसे कोई जेल में हो तो
आस्तिकता को नष्ट करने के लिए इतनी बुद्धि लगाते हैं कि कभी-कभी हंसी आती है एकांत में कि अगर इसी बुद्धि को आस्तिकता में लगा दो तो तुम्हारा मंगल हो जाए।
जेल आपको माया जेल से मुक्त कर देगी।
कैसे समझावे कि पीछे के जन्मों की बात न मानो, इसी जन्म में तुम देखो कैसे कैसे आचरण किए हो।
एक बार ये बंधन स्वीकार कर लीजिए। भोग नहीं भोग सांसारिक सुख
ईमानदारी से देखो तुम, जब से तुमने होश संभाले तब से अभी तक आप ऐसे ऐसे।
आपको ऐसा।
मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब के पास सरे बेल आइकन को प्लीज़ क्लिक कर देना ताकि मेरी न्यू वीडियो, मेरे चैनल की जो भी न्यू वीडियो है उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच पाए। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी।